Huawei के सब ब्रेंड Honor नहीं अपना नया स्मार्टफोन Honor 7X लॉंच कर दिया है भारत में भी फोन की लॉंचिंग हो चुकी है और अब फाइनली इसकी जो कीमत है वो सामने आ गई है आपको मिलता है 32GB internal storage variant 12,999 रुपे में जबकि जो इसका 64GB internal storage variant है वो आपको मिलेगा 15,999 रुपे में Honor 7X का first impression हम पहले कर चुके हैं आज हम देखेंगे इसके बारे में कुछ और खास बाते और जानेंगे इसके खास फीचर्स के बारे में मैं अगरी कनवाद इस बॉट से चले आप चुरू करते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं फोन के डिजाइन की तो Honor ने यहां पर काफी अच्छा काम किया है आप देख सकते हैं फोन काफी प्रीमियम लुक के साथ आता है सलीक यह फोन है मैतल यूनि बॉड़ी इसमें दी गई है और गवड डिस्प्लेएक जो यहां पर आपको कर्व टुपइंट फइफडी ग्लास हिसमें दीा गया है और इसका जो डिस्प्लेएक वह बेजल लेस्प्लेएक बार लेजल सकते हैं इस phone को हाथ में लेते हैं, जब आप इसे carry करते हैं, तो काफी premium यहाँ पर आपको यह look देता है, यहाँ पर Honor 7X में आपको एक खास feature जो मिलता है, वो है Wi-Fi bridge का, यानि कि इसके उन्दद से आप किसी के साथ अगर Wi-Fi अपना share करना चाहते हैं, तो आप कर सकते हैं, इसके लिए आपको settings में जाना होगा, यहाँ पर more का option आपको दिया गया है, इस पर जाएं और यहाँ पर T3 and portable hotspot जोगी आपको दूसरा यहाँ पर option है, इसमें जाके, आप देख सकते हैं, Wi-Fi bridge का यहाँ पर option मिलता है, इसे on करें, जिसके बाद आप अगर किसी के साथ अपना Wi-Fi जो है वो share करना चाते हैं, तो आप कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ या घर पर या कहीं अगर आप Wi-Fi share करना चाते हैं, तो आप इसकी मदद से कर सकते हैं, दूसरे feature की हाँ हम बात करेंगे, वो है one key split screen का feature, यानि कि आप इस phone पर multitask जो है वो कर सकते हैं, मान दिजिए आप यह बटन को जो है screen पर दिए button को long press करना है, यहाँ देख रीजिए आपकी जो भी आप काम करे थे वो open रहे का और आप यहाँ से settings अपनी कर सकते हैं, जो भी आपको करना है, आप उन सब काम को यहाँ पर कर सकते हैं, तो एक साथ आप दो काम यहाँ पर इस phone पे असानी से कर सकत कर सकते हैं, वो है quick calling का, और 7X में आपको यह feature मिलता है जिसकी मदद से अगर आपका जो phone का screen है वो off है, तो आप volume बटन को hold करके इसमें अगर आप जिस भी contact को call करना चाहेंगे उसका नाम लेंगे तो आपको उस पर call कर पाएंगे, यानि कि आपको इसके लिए नाही screen on करन केवल volume बटन आपको down press करना है और alert tone आपके लिए आएगी इसके बाद आप जिसको call करना चाहते हैं, उन्हें call कर पाएंगे, इसके लिए आपको settings में जाना होगा, यहां पर smart assistance का आपको option मिला है, यहां पर जाएं और voice control का option यहां पर आप देख सकते हैं, इसमें सबसे पह कर पाएंगे, अगले हम feature की बात करेंगे वो है data transfer का, honor 7x में आपको एक feature मिलता है, जिसकी मदब से आप अपने पूराने phone से जो data है, वो honor 7x में transfer कर सकते हैं, आप किसी android phone से भी यह transfer कर सकते हैं, और साथी iOS phone से भी आप data transfer कर सकते हैं, इसके लिए आपको settings में जाना होगा, और यहां पर आप देख सकते हैं, एडवांस सेटिंग्स का आपको यहां पर option मिलता है, डेटा transfer में आपको जाना है और यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको options दिये गए हैं, आप अगर Huawei की device से transfer करना चाहते हैं, उसका option यहां पर दिया गया, Android device का दिया गया, साथी iOS device का यहाँ पर आपको option मिलता है, इसकी मदद से आपको जो यहाँ पर data है वो आप transfer कर पाएंगे, phone clone नाम की जो एक app है वो आपको अपने पुराने फोन में डाउनलोड करनी होगी, जिसके बाद आप उसको launch करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, QR code आप पो एक दिखाया जाएगा, जिसकी मिदद से आप अपना जो पूरा data है वो इस फोन में transfer कर पाएंगे, तो यह थे Honor के stylish smartphone Honor 7X के कुछ खास फीजर्स जो आपको इस फोन में मिलते हैं, mid-range की कीमत में यह फोन भालत में पेश किया गया है, इसकी sale Amazon पर exclusively होगी, और कीमत इसकी शुरू होती है 12,999 रुपे से, फोन की sale होगी 7 December से, तो अगर आप यह फोन खरीदना चाहते हैं, तो Amazon पर आप इसे खरीद सकते हैं, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे like करें, share करें और comment दरूर करें, subscribe करें Gizbot का YouTube चैनल